तो देखकर आपको इसको लग रहा होगा कि इसे हमने कैसे बनाया है। ये है नवरात्रि के लिए या किसी भी व्रत के लिए आप इस नाश्ते को बना के खा सकते हैं। अगर आप व्रत रख रहे हैं या ना भी रख रहे हैं तब भी इस नाश्ते को आप बना सकते हैं। ये बनाना बहुत आसान है और बहुत जल्दी बन के तैयार होता है और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो हमने आज बनाया है साबूदाना, इसे बहुत बढ़िया नाश्ता। तो इस नाश्ते को हमने कैसे बनाया है उसके लिए आपको वीडियो देखना पड़ेगा। तो पूरी वीडियो आप देखिएगा, बिल्कुल स्किप ना करिएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए इसे हम बनाते हैं। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे channel easy cooking with Neelu पर। तो आज हम बनाने वाले हैं साबूदाना से ये नाश्ता। तो इसके लिए हमने लिया है एक कप यहाँ पर साबूदाना। आप छोटे या बड़े साइज़ किसी भी साइज़ का साबूदाना इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले साबूदाना का हम एक पाउडर बनाएंगे। इसके लिए हम एक मिक्सी जार लेते हैं और मिक्सी जार में हम इसे डालकर इसका महीन पाउडर बना लेते हैं। आपका पाउडर एकदम महीन होना चाहिए, अगर नहीं है फिर भी आप उसे छलनी से छान लीजिएगा। तो हमारा पाउडर बन के तैयार है, फिर भी हम इसे छलनी से छान लेते हैं। एक बाउल लेंगे और बड़ी वाली छलनी लेंगे, उससे हम इसे छान लेंगे और जो साबूदाना बच जाएगा छलनी में उसे हम दोबारा से पीस कर पाउडर बना लेंगे और उसे भी छान लेंगे। इस तरह से आपका साबूदाना वेस्ट नहीं होगा। तो हमने छलनी में डालकर सारा साबूदाना छान लिया है। तो यहाँ पे हम चार उबले हुए आलू का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसे उबाल कर हमने छील लिया है। अब इसे हम कद्दूकस कर लेते हैं। आप इसे हाथों की मदद से भी इसे अच्छी तरह से आप मसल के डाल सकते हैं, मगर आलू के बड़े-बड़े टुकड़े नहीं रहने चाहिए। नहीं, तलते समय साबूदाना जब फूलेगा तो आलू जो डला रहेगा, बड़ा टुकड़ा रहेगा, तो साबूदाना का जो पकौड़ा रहेगा वो फट जाएगा। तो यहाँ पे हमने चार हरी मिर्च को काट कर डाला है और अदरक को हमने घिस लिया है। थोड़ा सा अदरक हमने इस्तेमाल किया है, तो इसमें हम घिस के अदरक को डाल देते हैं। जो भी चीज़ें हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो सारी व्रत में खा सकते हैं आप। इसमें हम कोई भी ऐसा चीज़ नहीं इस्तेमाल करेंगे जिसे आप व्रत में नहीं खा सकते हैं। तो यहाँ पे हमने धनिया के पत्ते डाल दिए और भुना हुआ हमने जीरा पाउडर डाला है आधा चम्मच। आधा चम्मच हमने लाल मिर्च पाउडर डाला है और यहाँ पे हमने डाला है सेंधा नमक स्वाद अनुसार। तीखा और नमक आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा रख सकते हैं। व्रत में आप तीखा ज़्यादा नहीं खाना चाहिए तो आप कम ही रखिएगा। तो अब इन सबको अच्छे से हाथों से हम अच्छे से मिला लेते हैं। अगर आपको लग रहा है कि ये जो हमारा डो है बहुत टाइट है और ये हम अच्छे से नहीं बना पाएंगे, तो आप क्या करिए, थोड़ा सा और आलू, एक दो पीस और आलू मिला लीजिएगा।
तो इसे अच्छे से हम हाथों की मदद से अच्छे से मिला लेते हैं या गर्म पानी के छींटे मार सकते हैं आप इसमें। तो हम इसे अच्छे से हाथों से मिला लेते
मिला लेते हैं। हमारा डो परफेक्ट बनके तैयार हुआ था क्योंकि आलू में काफ़ी मॉइस्चर रहता है, इसलिए पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इसे अच्छे से मिला लेते हैं और हाथों पे लगा लेंगे थोड़ा सा ऑयल।
और इसे एक हम राउंड शेप में बना रहे हैं, आप किसी भी शेप में बना सकते हैं। तो हम इस तरह से गोल गोल सा बना ले रहे हैं। ये देखने में बहुत ही सुंदर लगता है, आप किसी भी शेप में बना के इसे खा सकते हैं। एक पीस हमने आपको बना के दिखा दिया है। चलिए अब तेल देख लेते हैं। तो हम यहाँ पे मूंगफली का तेल इस्तेमाल कर रहे हैं, आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जो भी तेल आप खाते हैं व्रत में उसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने सारा बनाकर तैयार कर लिया है। चलिए अब इसे फ्राई करते हैं। तो यहाँ पे तेल हो गया है गरम। तेल को आपको एकदम हाई गरम नहीं रखना है, नहीं डालते मानी जल जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखिएगा।
जितना पैन या कढ़ाई में स्नैक्स आ सके उतना ही आप इसे फ्राई करिए। हमारा सारा स्नैक्स एक ही बार में फ्राई हो गया था, तो इसे डालकर आपको दो मिनट के लिए छोड़ देना है। उसके बाद करछुल की मदद से इसे पलट लीजिए। अलट पलट कर इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है और एकदम डार्क नहीं करना है, नहीं तो ये जले जले इसका स्वाद देगा, अच्छा नहीं लगेगा खाने में। तो यहाँ पे हमारा ये स्नैक्स बनके तैयार है। अब इसे हम निकाल लेते हैं एक टिश्यू पेपर पर, ताकि ये जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो टिश्यू पेपर सोख ले। और इसे हमने गर्मा गर्म सर्व कर दिया है धनिया और हरी मिर्च की चटनी के साथ। ये चटनी को आप व्रत में खा सकते हैं। हमने जो भी इंग्रेडिएंट्स इसमें इस्तेमाल किया है सारा आप व्रत में खा सकते हैं।
इसकी आवाज़ सुनिए, ये कितना क्रिस्पी बनके तैयार हुआ है। बाहर से क्रिस्पी है, अंदर से बहुत ही सॉफ्ट है। तो हम आपको तोड़ के दिखाते हैं। तो ये देखिए, ये अंदर से भी पक कर तैयार है। और
इसे आप चटनी में डीप करिए और खाइए। तो ये super tasty super crispy snacks ज़रूर एक बार बना के खाइए हमारे तरीके से इस नवरात्रि या किसी भी व्रत में। तो अगर आपको आज हमारी ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा चैनल को और शेयर करिएगा इस वीडियो को। बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिले और आप हमारी वीडियो को देख सकें पहले। तो इसी तरह प्यार और सपोर्ट हमारे चैनल को आप देते रहिए और हमें आगे बढ़ाते रहिए। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।